Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 1 से 10 अप्रैल तक के सभी Current Affairs का फास्ट रिवीजन करने वाले हैं। याद रखें कि इस वीडियो सेशन में एक्सप्लेनेशन इंक्लूड नहीं है। एक्सप्लेनेशन के लिए आप हमारी डेली या फिर Weekly Current Affairs वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कॉमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। और इसके लिए यदि आप हमारा PDF कोर्स बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे PDF कोर्स से संबंधित तो आप हमें कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Which country hosted the fifth BIMSTEC summit? पांचवें बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है श्रीलंका ने। Option C. Doctor Renu Singh named as the next director of Forest Research Institute FRI. The FRI is located at which place? Doctor Renu Singh को वन अनुसंधान संस्थान के अगले निदेशक के रूप में नामित किया गया है। वन अनुसंधान संस्थान यानी कि एफआरआई ये देहरादून में स्थित है। Option C. The Pradhan Mantri Sangrahalaya covers the life and contribution of all the dash Indian Prime Ministers so far. प्रधानमंत्री संग्रहालय अब तक के सभी 14 भारतीय प्रधानमंत्रियों के जीवन और योगदान को कवर करता है। Option C is the right answer. Which bank will acquire Citi's India consumer businesses for rupees twelve thousand three twenty five crore? कौन सा बैंक सिटी के भारतीय उपभोक्ता व्यवसायों को 12,325 करोड़ में अधिकृत करेगा? सही आंसर ऑप्शन बी है Axis bank. Which airport in India has been awarded with the Covid Champion Award at Wings India 2022? तो विंग्स इंडिया 2022 में भारत का जो कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट है इसको कोविड चैंपियन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। Which airport has been adjudged as the best airport under the general category at Wings India 2022? Wings India 2022 में सामान्य श्रेणी के तहत केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे के रूप में चुना गया है, या फिर आप इसे बेंगलुरु एयरपोर्ट के नाम से भी जानते हैं। Who is 2021 BBC India Sports Women of the Year? 2021 BBC Indian Sports Women of the Year हैं Mirabai Chanu. The first edition of Indian Ocean Naval Symposium Maritime Exercise 2022 was held in which state? Hind महासागर नौसेना संगोष्ठी समुद्री अभ्यास 2022 का पहला संस्करण गोवा राज्य में आयोजित किया गया है। सही आंसर ऑप्शन ए है।
Name the Indian origin person who has become the president and CEO of FedEx. तो भारतीय मूल के व्यक्ति राज सुब्रमण्यम ये फेडेक्स के अध्यक्ष और सीईओ बन गए हैं। India's first artificial intelligence and robotics technology park art park launched in which state? Bharat का पहला artificial intelligence and robotics technology park ये आपका कर्नाटक राज्य में लॉन्च हुआ है। कर्नाटक में जो आईआईएससी बेंगलुरु है वहाँ पर। Sphurti Pradata Sri Somaiya is the life story of the late Sri Somepalli Somaiya, a noted social worker from which state? Spoorthi Pradata Shri Somaiya ये आंध्र प्रदेश राज्य के प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता स्वर्गीय श्री सोमपल्ली सोमैया की जीवन गाथा है। Raising and accelerating MSME performance यानी कि RAMP is assisted by which bank? तो जो ये रैंप है जिसका मतलब है raising and accelerating MSME performance, ये आपसे वर्ल्ड बैंक से संबंधित है, ऑप्शन ए। तो देखिए यहाँ पर जो यूनियन कैबिनेट है इसने 808 मिलियन यूएस डॉलर अप्रूव कर दिए हैं। किसके लिए? इस प्रोग्राम के लिए, रैम्प प्रोग्राम के लिए। इस प्रोग्राम को वर्ल्ड बैंक द्वारा असिस्ट किया जा रहा है। Who is the world's richest self-made billionaire aged 40 and under with 76 billion US dollar wealth according to Hurun? Hurun के अनुसार 40 वर्ष से कम आयु और 76 बिलियन डॉलर तक की संपत्ति के साथ दुनिया का सबसे अमीर स्वनिर्मित अरबपति हैं Mark Zuckerberg, option C. Uday Kotak has recently announced to step down as the chairman from the board of which company? Uday Kotak ने हाल ही में infrastructure leasing and financial services I L and F S company के बोर्ड से अध्यक्ष पद छोड़ने की घोषणा की है। Which company in collaboration with Pine Labs announced the launch of Tap to Pay for UPI users in India? Pine Lab के सहयोग से गूगल पे ने भारत में यूपीआई उपयोगकर्ताओं के लिए टैप टू पे लॉन्च करने की घोषणा की है। Who took over as the managing director of the Delhi Metro Rail Corporation? Delhi Metro Rail Corporation के प्रबंध निदेशक के रूप में पदभार संभाला है विकास कुमार ने, option B. Which bank recorded the highest value of frauds from April to December 2021? अप्रैल से दिसंबर 2021 में इस अवधि के बीच में पंजाब नेशनल बैंक में सबसे ज़्यादा धोखाधड़ी हुई है, यानी कि अमाउंट की बात कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा अमाउंट की जो धोखाधड़ी है वो पंजाब नेशनल बैंक में हुई है। अगर हम नंबर ऑफ फ्रॉड्स देखें तो बैंक ऑफ इंडिया में सबसे ज़्यादा 13, अगर हम वैल्यू के हिसाब से देखें तो वो है पंजाब नेशनल बैंक में 4820 करोड़ रुपए। The Reserve Bank of India has turned 87 on April 1, 2022. It was established on this day in which year? भारतीय रिजर्व बैंक ने 1 अप्रैल 2022 को 27 वर्ष पूर्ण कर लिए हैं। इसकी स्थापना इसी दिन यानी कि 1 अप्रैल को 1935 में हुई थी।
Which state has announced to launch Vinay Samarasya awareness programme? So Karnataka राज्य ने विनय सामरस्य जागरूकता कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है। Shoppers Stop and which bank announce the launch of a new range of co branded credit cards? Shoppers Stop और एचडीएफसी बैंक ने को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड की एक नई रेंज लॉन्च करने की घोषणा की है। Unified Payments Interface crossed dash crore mark in terms of volume in March month. Unified Payments Interface ने मार्च महीने में वॉल्यूम के मामले में 500 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। Which bank has sold 21% stake in India First Life Insurance Company Limited to Bank of Baroda? So Union Bank of India ने India First Life Insurance Company Limited में 21% हिस्सेदारी बैंक ऑफ बड़ौदा को बेची है। सही आंसर ऑप्शन सी है। Which state's former chief minister B B Gurung passed away? So Sikkim राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री बीबी गुरंग का निधन हो गया है, option B. Which of the following has introduced a fleet card fuel on the move for its varied fleet of vehicles? सही आंसर ऑप्शन डी है। भारतीय वायुसेना ने अपने विभिन्न वाहनों के बेड़े के लिए fleet card fuel on the move पेश किया है। Which of the following has launched a legal aid clinic to resolve women grievances? So National Commission for Women ने महिलाओं की शिकायतों के समाधान के लिए कानूनी सहायता क्लिनिक की शुरुआत की है। सही आंसर ऑप्शन डी है। Who inaugurated a volunteer driven portal initiative Modi Story? स्वयंसेवी संचालित पोर्टल पहल मोदी स्टोरी का उद्घाटन किया है सुमित्रा गांधी कुलकर्णी ने। India recently handed over a coastal radar system to which country? Bharat ने हाल ही में मालदीव्स को तटीय रडार प्रणाली सौंपी है। Researchers from which country have found microplastics in human blood samples for the first time? So Netherlands के शोधकर्ताओं ने पहली बार मानव रक्त के नमूनों में माइक्रोप्लास्टिक पाया है। World Autism Awareness Day is observed on which day? विश्व आत्मकेंद्रित जागरूकता दिवस हर साल 2 अप्रैल को मनाया जाता है। The Living Root Bridge in which state has been included in the UNESCO tentative list for the World Heritage Site status? Living Roots Bridge Meghalaya राज्य में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की स्थिति के लिए अस्थायी सूची में शामिल किया गया है। A digital platform to instantly send e-copies of the court orders through an electronic communication channel to intended parties was launched on March 31st. What is it called? एक इलेक्ट्रॉनिक संचार चैनल के माध्यम से अदालत के आदेशों की ई प्रतियां तत्काल भेजने के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म 31 मार्च को लॉन्च किया गया था और इसे कहा गया है फास्टर।
Who has been appointed as the new Director General of Geological Survey of India? तो भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक के रूप में चयन किया गया है एस राजू का। Which state will host the Khelo India University Games 2021? तो कर्नाटक राज्य खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की मेजबानी करेगा। The RBI has fixed ways and means advances limit for states and union territories at forty-seven thousand ten hundred forty-seven thousand ten crore rupees. तो आरबीआई ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए अर्थोपाय अग्रिम योजना की सीमा सैंतालीस हज़ार दस करोड़ रुपए निर्धारित की है। सही आंसर ऑप्शन ए है। Name the Indian who has been appointed as the Vice Chair of Standing Committee on Administration and Management of ITU. तो अपराजिता शर्मा को आईटीयू के प्रशासन और प्रबंधन पर स्थायी समिति के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। Varun 2022 is a bilateral naval exercise of India and which country? Varun 2022 France के साथ भारत का एक द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास है। Dearness allowance for central government employees is hiked by what percent? केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है और अब ये चौंतीस प्रतिशत हो गया है। HSBC India and which institution signed an agreement to establish a hundred million US dollar partial guarantee program for microfinance in India? HSBC India और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत में माइक्रो फाइनेंस के लिए हंड्रेड मिलियन डॉलर का आंशिक गारंटी कार्यक्रम स्थापित करने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। The RBI has extended the timeline for implementation of cassette swap in all ATMs by banks by one year till. RBI ने बैंकों द्वारा सभी एटीएम में कैसेट स्वैप को लागू करने की समय सीमा एक वर्ष बढ़ाकर इकतीस मार्च 2023 तक कर दी है। International Children Book Day is organised annually on which date? अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस प्रतिवर्ष दो अप्रैल को मनाया जाता है। Which company has launched startups founders hub platform in India? So Microsoft ने भारत में startup founders hub platform launch किया है। Which bank has selected Quick dot I D to implement digital know your customer for its network across India? So Central Bank of India ने भारत भर में अपने नेटवर्क के लिए डिजिटल नो योर कस्टमर को लागू करने के लिए क्विक डॉट आई डी का चयन किया है। Who has been re-elected as chairman of Payments Council of India? भारतीय भुगतान परिषद के अध्यक्ष के रूप में फिर से चुना गया है विश्वास पटेल को। International Day for Mine Awareness and Assistance in Mine Action is observed on which day? Khan जागरूकता और खदान कार्रवाई में सहायता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस चार अप्रैल को मनाया जाता है। रेटिंग एजेंसी इंडरा यानी India Ratings has lowered the India's fiscal year 23 forecast to what percent? So rating agency India Ratings ने भारत के फिस्कल ईयर 23 के पूर्वानुमान को घटाकर सात से सात दशमलव दो प्रतिशत कर दिया है।
Which state has signed an MOU with Samsung and Abhitech to set up Sports Digital Experience Center? खेल डिजिटल अनुभव केंद्र स्थापित करने के लिए मणिपुर राज्य ने सैमसंग और अभिटेक के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। In reference to the FIFA World Cup 2022 in Qatar, what is Al Rihla? FIFA विश्व कप 2022 कतर के संदर्भ में अल रिहला क्या है? तो ये ऑफिशियल मैच बॉल है। एडिडास ने इसे हाल ही में इसका अनावरण किया है। क्या है ये? Official match ball. Option A is the right answer. Which country became the 105th member country to sign on to the Framework Agreement of International Solar Alliance? तो नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला 105वां सदस्य देश बन गया है। Who has taken over as president of the Associated Members of Commerce and Industry of India यानी कि एसोचैम? तो एसोचैम के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है सुमंत सिन्हा ने। India and which country on April second signed an Economic Cooperation and Trade Agreement ECTA? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया ने 2 अप्रैल को एक आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। Who is the author of the book titled Not Just a Night Watchman, My Innings in the BCCI? तो ये जो पुस्तक है इसे लिखा है विनोद राय ने। Not Just a Night Watchman, My Innings in the BCCI. Which of the following has become the first state to launch criminals biometric database? तो महाराष्ट्र अपराधियों का बायोमेट्रिक डेटाबेस लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है। Which state or UT has announced to sign a tripartite agreement to develop Hanle as a dark sky sanctuary? तो लद्दाख ने हैनली को डार्क स्काई सेंचुरी के रूप में विकसित करने के लिए त्रिपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर करने की घोषणा की है। Which country has joined the East African Community as its seventh member? So Democratic Republic of Congo ये पूर्वी अफ्रीकी समुदाय के सातवें सदस्य के रूप में शामिल हो गया है। International Day of Conscience is celebrated on which day? अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस ये 5 अप्रैल को मनाया जाता है। Who has been appointed as the new chairman of the National Accreditation Board for Hospitals and Healthcare Providers? अस्पतालों और स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं के लिए राष्ट्रीय प्रत्यायन बोर्ड का नया अध्यक्ष बनाया गया है महेश वर्मा को। State of the World Population 2022 report is released by, so State of World Population 2022 report ये जारी की गई है यूएनएफपीए द्वारा। Pritam Siwach Hockey Academy based in which city clinched Khelo India Women's Hockey League under 22 under 21 title? तो सोनीपत सोनीपत में स्थित प्रीतम सिवाच हॉकी एकेडमी ने खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग अंडर 21 का खिताब जीता है। WTT Star Contender where India's Manika Batra and Archana Kamath won bronze medal held in which city? WTT Star Contender जहां भारत की मनिका बत्रा और अर्चना कामत ने कांस्य पदक जीता, यह आपका दोहा में आयोजित किया गया।
Indian Railways men hockey team won the Obaidullah Khan Heritage Hockey Cup that was held at which place? भारतीय रेलवे की पुरुष हॉकी टीम ने भोपाल में आयोजित Obaidullah Khan heritage hockey cup जीता है। Which life insurance has launched Clarify Life, a digital education and awareness initiative? तो H D F C life insurance ने डिजिटल शिक्षा और जागरूकता पहल क्लैरिफाई लाइफ की शुरुआत की है। Which team won the 2022 ICC Women's Cricket World Cup? 2022 का आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। किसे हराया है? इंग्लैंड को हराया है। Who will be awarded the prestigious Saraswati Samman 2021? प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किया जाएगा रामदरस मिश्रा को। Who has emerged as the most valued celebrity in India in the Duff and Phelps Celebrity Brand Valuation Report 2021? तो Duff and Phelps Celebrity Brand Valuation Report 2021 में भारत में सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी के रूप में उभरे हैं Virat Kohli. The government has extended the validity of the foreign trade policy 2015-20 till. Bharat ने विदेश व्यापार नीति 2015 से 20 की वैधता को 30 सितंबर 2022 तक बढ़ा दिया है, अगले छः महीने तक बढ़ा दिया है। Name the FIFA World Cup 2022 official mascot. FIFA विश्व कप 2022 के आधिकारिक शुभंकर का नाम है live. DBS Bank India has partnered with which of the following to launch green debit card? DBS Bank India ने ग्रीन डेबिट कार्ड लॉन्च करने के लिए ईज माई ट्रिप के साथ साझेदारी की है। Which country has signed a deal with Adani Group for Indian Economic Zone? भारतीय आर्थिक क्षेत्र के लिए बांग्लादेश ने अडानी समूह के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। International Day of Sport for Development and Peace is celebrated on which day? विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस ये 6 अप्रैल को मनाया जाता है। Which state will host the 83rd National Table Tennis Championship 2022? So Meghalaya तिरासीवीं राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी करेगा। Which state has set up She Auto stands? So Andhra Pradesh ने सी ऑटो स्टैंड स्थापित किए हैं। Which general insurer launched Vault, an industry first digitally enabled rewards program? So HDFC Ergo General Insurance ने वॉल्ट, जो कि एक डिजिटली सक्षम रिवॉर्ड कार्यक्रम है, इसको लॉन्च किया है। Who is the author of the book titled Crunch Time, Narendra Modi's National Security Crisis? So Crunch Time Narendra Modi National Security Crisis नामक पुस्तक के लेखक हैं Shri Ram Chaulia. Name the Indian who has been appointed by United Nations chief to a high level expert group on net zero emission commitments. So भारतीय अरुणाभा घोष को संयुक्त राष्ट्र प्रमुख ने नेट जीरो उत्सर्जन प्रतिबद्धताओं पर उच्च स्तरीय विशेषज्ञ समूह में शामिल किया है। फार्म इजी हैज पार्टनर्ड, माफ कीजिएगा, PharmEasy has appointed which actor as brand ambassador? Pharm Easy ने आमिर खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है।
Carlos Alcaraz of which country has become the youngest Miami Open champion 2022? So Spain के कार्लोस अल्कराज सबसे कम उम्र के मियामी ओपन 2022 चैंपियन बन गए हैं, 18 साल के हैं। What is the theme for World Health Day 2022? विश्व स्वास्थ्य दिवस 2022 जो कि 7 अप्रैल को मनाया जाता है, इसका थीम क्या रहा? इसका थीम रहा our planet our health, option B. Stand Up India scheme has completed how many years on April 5 2022? Stand up India योजना ने 5 अप्रैल 2022 को कितने वर्ष पूरे कर लिए हैं? सही आंसर ऑप्शन सी है 6। Which of the following has organized National Conference on Women in Uniform an Agent of Change? So railway protection force ने वर्दी में महिलाएं बदलाव की वाहक इस विषय पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया है। Who has been appointed by the United Nations Human Rights Council as the world's first independent expert for human rights and climate change? संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद द्वारा मानव अधिकारों और जलवायु परिवर्तन के लिए दुनिया के पहले स्वतंत्र विशेषज्ञ के रूप में इयान फ्राई को नियुक्त किया गया है। Which bank has signed an MOU with the Border Security Force to offer special benefits through CAP SP scheme? CAP SP योजना के माध्यम से विशेष लाभ प्रदान करने के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने सीमा सुरक्षा बल के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। India's merchandise India's merchandise imports in fiscal 22 hit a record 610.2 billion US dollar. तो वित्त वर्ष 2022 में भारत के व्यापारिक आयात ने रिकॉर्ड 610.2 बिलियन यूएस डॉलर हिट किया है। Scientist have discovered ice volcanoes on which planet और ड्वार्फ प्लैनेट? वैज्ञानिकों ने प्लूटो पर बर्फ के ज्वालामुखियों की खोज की है। Who will head the advisory committee for Semicon India? Semicon India की सलाहकार समिति के अध्यक्ष होंगे Ashwini Vaishnaw. Which of the following inked pact with Gujarat Gas Limited to blend green hydrogen in piped natural gas? Piped natural gas में ग्रीन हाइड्रोजन को मिश्रित करने के लिए गुजरात गैस लिमिटेड के साथ एनटीपीसी ने एक समझौता किया है। Andhra Pradesh Chief Minister inaugurated 13 new districts. It now has a total of how many districts? Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री ने 13 नए जिलों का उद्घाटन किया है। अब आंध्र प्रदेश में कुल 26 जिले हैं। Tata Power Renewables Energy has commissioned a 300 megawatt solar plant in which state? Tata Power Renewable Energy ने गुजरात राज्य में 300 मेगावाट का सौर संयंत्र चालू किया है। National Maritime Day is celebrated on which day? राष्ट्रीय समुद्री दिवस ये 5 अप्रैल को मनाया जाता है।
Viktor Orban won the fourth consecutive term as which country's prime minister? Viktor Orban ने हंगरी के प्रधानमंत्री के रूप में लगातार चौथी बार जीत हासिल की है। सही आंसर ऑप्शन सी है। Name the Indian origin singer who won the award for the best children's music album at the Grammys. तो भारतीय मूल की गायिका फाल्गुनी शाह ने ग्रैमी में सर्वश्रेष्ठ बाल संगीत एल्बम का पुरस्कार जीता है। Who has been appointed as the new foreign secretary? नए विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया विनय मोहन क्वात्रा को। Indian science technology and engineering facilities map यानी कि I STEM portal is an initiative of भारतीय विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं इंजीनियरिंग सुविधाओं के मानचित्र पोर्टल। ये एक पहल है office of the principal scientific adviser government of India की। तो ये जो पोर्टल है इस पर मैटलैब सॉफ्टवेयर को फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करा दिया गया है। Which IIT has launched the Sudha Gopalakrishnan Brain Centre? Sudha Gopalakrishnan Brain Centre IIT Madras द्वारा लॉन्च किया गया है। What is Temple 360? Temple 360 एक वेबसाइट है और इसके थ्रू आप कई सारे मंदिर के लाइव दर्शन कर सकते हैं। Union Minister of Information and Broadcasting Anurag Thakur launch the broadcast Seva portal. केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने ब्रॉडकास्ट सेवा पोर्टल लॉन्च किया है। Chithirai Chithirai festival is associated with which temple? तो चिथिराई महोत्सव ये मीनाक्षी टेम्पल मदुरई से संबंधित है। What is U V I T J two zero two two? So ये है एक galaxy U V I T J two zero two two. तो भारत के जो एस्ट्रोनॉमर्स हैं उन्होंने इस गैलेक्सी का पता लगाया गया। Who has been awarded Chameli Devi Jain award 2021? Chameli Devi Jain पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है आरिफा जौहरी को। Which bank will create a digital bank within bank? So Union Bank of India digital bank within bank बनाएगा। Which bank has joined hands with the National Payments Corporation of India for fintech engagement? So fintech engagement के लिए बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम के साथ हाथ मिलाया है। Exports of agriculture products for the year 2021-22 have crossed 50 billion US dollar. वर्ष 2021-22 के लिए कृषि उत्पादों का निर्यात 50 बिलियन अमेरिकी डॉलर को पार कर गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Indian Oil Corporation, Larsen and Toubro and which of the following has announced a joint venture for India green hydrogen businesses? Indian Oil Corporation, L and T और रिन्यू पावर ने भारत के हरित हाइड्रोजन व्यवसाय के लिए एक संयुक्त उद्यम की घोषणा की है। Which states chief minister laid a foundation for a Lotus footwear park? So Tamil Nadu के मुख्यमंत्री ने लोटस फुटवेयर पार्क की नींव रखी है। Elon Musk has acquired how much percent stake in Twitter? Elon Musk ने ट्विटर में 9.2% नौ दशमलव दो प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल की है। Who is India's richest self made billionaire women according to Hurun Research Institute? Hurun Research Institute के अनुसार भारत की सबसे अमीर स्वनिर्मित अरबपति महिलाएं Falguni Nayar. Asian Development Bank has pegged India's gross domestic product growth at what percent for the current fiscal? एशियाई विकास बैंक ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि साढ़े सात प्रतिशत पर आंकी है। United Nations suspended Russia from the UN Human Rights Council, which was the last country to be suspended from UNHRC in 2011. संयुक्त राष्ट्र ने रूस को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद से निलंबित कर दिया है। 2011 में यूएनएचआरसी से निलंबित होने वाला अंतिम देश लीबिया था। The World Bank and Asian Infrastructure Investment Bank will provide a loan of 7500 crore rupees for the Gujarat government's Mission School of Excellence project. तो विश्व बैंक और Asian Infrastructure Investment Bank Gujarat सरकार के Mission School of Excellence project के लिए पिचहत्तर सौ करोड़ रुपए का ऋण प्रदान करेंगे। Who won the prestigious O Henry Prize for 2022? 2022 के लिए प्रतिष्ठित ओ हेनरी पुरस्कार जीता है अमर मित्रा ने। The Delhi Municipal Corporation Bill 2022 amended which act? Delhi नगर निगम विधेयक 2022 ने दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन एक्ट 1957 में संशोधन किया है। AIUPSC residential coaching program for civil services and other government examinations is meant is meant especially for students and candidates belonging to which community? Civil सेवा और अन्य सरकारी परीक्षाओं के लिए AIUPSC आवासीय कोचिंग कार्यक्रम विशेष रूप से मुस्लिम समुदाय के छात्रों और उम्मीदवारों के लिए है। India procured Igla S man portable air defence system from which country? Bharat ने Igla S man portable air defence system को रशिया से खरीदा है। Which country launch the world's largest electric cruise ship? दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक क्रूज जहाज ये चाइना ने लॉन्च किया है, option A. Hindustan Aeronautics Limited has entered into an MOU with which aerospace company for multi mission tanker transport aircraft? Hindustan Aeronautics Limited ने बहु मिशन टैंकर परिवहन विमान के लिए इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के साथ समझौता ज्ञापन में प्रवेश किया है। Which bill was passed by the Rajya Sabha that seeks to revamp the functioning of institutes of accountants and company secretaries? तो राज्यसभा द्वारा Institute of Chartered Accountants, the Cost and Work Accountants and the Company Secretaries Bill 2022 पारित किया गया है, जो लेखाकारों और कंपनी सचिवों के संस्थानों के कामकाज में सुधार करना चाहता है। Fourth edition of India Boat and Marine Show concluded in which city? India Boat and Marine Show का चौथा संस्करण कोची केरल में संपन्न हुआ है। The book Tiger of Dras Captain Anuj Nair 23 Kargil Hero is authored by, सही आंसर ऑप्शन सी है। तो ये जो पुस्तक है ये लिखी है मीरा मीना नायर और हिम्मत सिंह शेखावत ने, Tiger of Dras.
Which company has acquired workplace collaboration solutions company Poly? So HP ने कार्यस्थल सहयोग समाधान कंपनी पॉली का अधिग्रहण किया है। Jio BP and which company will collaborate on EV solutions? Jio BP और टीवीएस मोटर ईवी समाधानों पर सहयोग करेगी। FICCI has pegged India's gross domestic product growth at what percent for financial year 2022-23? FICCI ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि 7.4% पर आंकी है। Who topped Forbes Billionaires 2022 list? Forbes अरबपतियों की 2022 की सूची में शीर्ष स्थान पर है Elon Musk. Tomb of Sand has become the first Hindi novel to be shortlisted for the International Booker Prize. Who is its author? So Geetanjali Shree का ये एक नॉवल है टॉम्ब ऑफ सैंड। ये अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए चुने जाने वाला पहला हिंदी उपन्यास बन गया है। World Homeopathy Day is observed every year on which day? विश्व होम्योपैथी दिवस हर साल 10 अप्रैल को मनाया जाता है। Which country has successfully flight test flight tested solid fuel ducted ramjet technology? तो भारत ने solid fuel ducted ram ramjet technology का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया है। RBI slashed the growth projection for the current fiscal to what percent from 7.8% earlier? Reserve Bank of India ने चालू वित्त वर्ष के लिए विकास अनुमान को 7.8% से घटाकर 7.2% कर दिया है। Pradhan Mantri Mudra Yojana has completed how many years on April 8, 2022? प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 8 अप्रैल 2022 को 7 साल पूरे कर चुका है। Union Cabinet has extended the Atal Innovation Mission till. केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अटल इनोवेशन मिशन को मार्च 2023 तक बढ़ा दिया है। Name the photographer who has won the 2022 World Press Photo of the Year award. तो फोटोग्राफर एम्बेर ब्रैकन ने 2022 World Press Photo of the Year का पुरस्कार जीता है। National Safe Motherhood Day is observed on which day? राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस ये 11 अप्रैल को मनाया जाता है। Infosys and Rolls Royce inaugurated their joint aerospace engineering and digital innovation center in which city? Infosys और रोल्स रॉयस ने बेंगलुरु में अपने संयुक्त aerospace engineering and digital innovation centre का उद्घाटन किया है। Which state has set up Nandini Ksheera Samriddhi Sahakara Bank to help milk producers? So दुग्ध उत्पादों की दूध उत्पादकों की मदद के लिए कर्नाटक राज्य नंदिनी क्षीरा समृद्धि सहकारा बैंक की स्थापना की है। Which state launched Kaval Uthapi app for public during emergency? So Tamil Nadu राज्य ने आपातकाल के दौरान जनता के लिए कावल उथपी ऐप लॉन्च किया है।
Which edition of CRPF Valour Day was observed on ninth April? 9 अप्रैल को सी सीआरपीएफ वीरता दिवस का सत्तावनवां संस्करण मनाया गया। Reserve Bank of India has imposed a penalty of rupees 93 lakh on Axis Bank and IDBI Bank. तो आरबीआई ने एक्सिस बैंक और आईडीबीआई बैंक पर तिरानवे लाख का जुर्माना लगाया है। How much amount has been contributed by India towards UNESCO Fund for Elimination of Doping in Sport in 2022? 2022 में खेल में डोपिंग उन्मूलन के लिए यूनेस्को कोष में भारत द्वारा बहत्तर हज़ार एक सौ चौबीस यूएस डॉलर की राशि का योगदान दिया गया है। Who is the author of the book titled Decoding India Babudom? तो डिकोडिंग इंडिया बाबूडोम पुस्तक के लेखक हैं Ashwini Srivastava. Aleksandar Vucic has been reappointed as the president of which country? So Aleksandar Vucic ये आपके सर्बिया के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुने गए हैं। तो I hope आपको हमारा सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। आप Daily Current Affairs जरूर देखें, Weekly Current Affairs भी देख सकते हैं यदि आप एक्सप्लेनेशन के साथ इन सभी क्वेश्चंस के आंसर चाहते हैं। यदि इसकी PDF चाहिए तो आप हमारा PDF कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही Current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.